इस साल का अंतिम सूर्य गरेंड दो अक्टूबर को रात में 9 बजकर 13 मिनट पर लगने वाला है जो 3 अक्टूबर को तड़के 3 बजकर 17 मिनट तक रहेगा इस सूर्य गरेंड का सुपरभाव 6 रासी के जातकों पर देखने को मिल सकता है सूर्य के सुब पर भाव से इन लोगों के लिए 9 के दौआर कुल सकते हैं और काम में सफलता मिल सकती हैं इनके साहस और परा करम में व्रद्धी होने के साथ ही आतमिस्वास भी बढ़ा रह सकता है आईए जानते हैं सूर्य गरेंड के सुब और सकारतमग पर भाव के बारे में दोस्तों अंतिम सूर्य गरेंड दोहजार चोवी छे रासी वालों पर होगे सुब पर भाव पुरसब इस साल का अंतिम सूर्य गरेंड वरसब रासी वालों के लिए अच्छा सावित होगा सकारतमक परभाव कन्या रासी वालों पर देखने को मिल सकता है इससे समय आपका एनरजी लेवल उचिस्तर पर होगा आप किसी भी काम को पूरा मनो योग से करेंगे और उसमें सफलता भी पराप्त कर सकते हैं आत्मिस्वास मजबूत होगा आप अपने सत्रों पर हावी रह स तुला आपकी रासी के लोगों पर भी अंतिम सूर्य गरेंड का अच्छा परभाव होगा करियर में आपको नई सुर्वात करने का मोका मिल सकता है आपको कोई बढ़िया प्रस्ताव मिल सकता है जो आपकी उन्नती के लिए मददगार होगा आपके रिष्टे मदूर होंग और आपका पाटनर सी भी अच्छा होगा वरेसिक ये सूर्य गरेंड वरेसिक रासी के लोगों की उन्नती करने वाला हो सकता है खास कर उन लोगों के लिए जो कोई बिजनेस करते हैं वयापार में आपको सफलता प्राप्त होने की उमीद है जिससे आर्थिक पक्स मजबू धनू अंतिम सूर्य गरेंड का सकारतमक परभाव धनू वालों की जीवन में भी होगा अपकी लव लाइफ रोमेंटिक हो सकती हैं लव पार्टनर के साथ अच्छा समय व्यत्तीत करने का मोखा मिलेगा दामपात्य जीवन में लाइफ पार्टनर का भरपूर साथ मिलेगा वेवाईक जीवन खुस होने की उमीद हैं इस दोरान आपके अंदर एनरजी की कोई कमी नहीं रहेगी सेहत ठीक होगी मकर यह सूर्य गरेंड मकर रासी वालों के लिए सुब फलदाई रहेगा आपके यस और कीरती में वरद्दी होगी इस दोरान प्रोपर्टी या अन्य जगों पर किया गया निवेस आपको माला माल कर सकता है धन की कमी दूर होगी कारिये छितर में आपका परभाव बढ़ेगा लोग आपको सम्मान की नजर से देखेंगे घर में भी आपकी बात का मान बढ़ेगा पुराने लटके वे काम बनेंगे और आपको सपलता मिलने की पूरी उमीद है दोस्तो अगर आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें और जादा से डादा सेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें